हेलो दोस्तों, मैं हूं निर्मला। मेरे चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। सर्दी का मौसम हो और घर पर मेथी के पराठे ना बने, ये तो हो ही नहीं सकता, क्योंकि सर्दियों में आती है बहुत ही अच्छी हरी हरी मेथी, जो काफ़ी हेल्दी भी होती है और सर्दियों में तो गर्मा गर्म पराठे खाने के अपने ही मज़े हैं। तो चलिए दोस्तों, आज मैं आपसे गेहूँ के आटे और मेथी के नहीं बल्कि सूजी और मेथी के पराठे की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ, और जो और भी ज़्यादा टेस्टी और सॉफ्ट बनेंगे। लेकिन दोस्तों, रेसिपी शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि यदि मेरी रेसिपी आपको अच्छी लगे तो मेरी ऐसी और भी रेसिपीज़ देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, और यदि वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक, कमेंट और शेयर करना भी ना भूलें। मेथी के पराठे बनाने के लिए सबसे पहले हम एक कढ़ाई गरम कर लेंगे और कढ़ाई के अंदर दो चम्मच तेल गरम कर लेते हैं। तेल के बजाय आप चाहें तो घी का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। और जैसे ही तेल गर्म हो जाए इसके अंदर आधा चम्मच जीरा डालेंगे और जीरा जैसे ही एक दो सेकंड पकता है हम तुरंत ही इसके अंदर दो मीडियम साइज के बारीक कटे हुए प्याज भी डाल देंगे, क्योंकि जीरा को हमें इस स्टेज पर बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है। अब प्याज के डालते ही इसमें हम डालेंगे एक बड़ी चम्मच बारीक कटी हुई अदरक, लहसुन और हरी मिर्च। तो यहाँ पर मैंने आधा इंच अदरक, दो हरी मिर्च और छः सात लहसुन की कलियों को एकदम बारीक काट कर लिया है। आप चाहें तो पेस्ट बनाकर भी ऐड कर सकते हैं। इन्हें एक दो मिनट के लिए पका लेते हैं या जब तक कि प्याज अच्छे ट्रांसपेरेंट ना हो जाए तब तक इन्हें पका लें। अब प्याज अच्छे ट्रांसपेरेंट हो गए हैं तो इसमें हम सूखे मसाले डालेंगे। मसालों में हम डालेंगे इसके अंदर चुटकी भर हल्दी का पाउडर। हल्दी बहुत ज़्यादा नहीं डालेंगे, नहीं तो जो पराठों का कलर होगा ना वो इतना अच्छा नहीं आएगा। साथ ही मैं इसमें ऐड कर रही हूँ टाटा संपन्न का धनिया पाउडर। टाटा संपन्न धनिया पाउडर मध्य प्रदेश के कुंभराज क्षेत्र के उत्तम धनिया के बीजों से बनता है। टाटा संपन्न मसालों की खास बात यह है कि ये प्राकृतिक तेलों से भरपूर साबुत मसालों से बने होते हैं और प्राकृतिक तेल मसालों का स्वाद तो बढ़ाती ही है, ये हमारे लिए बहुत ही स्वास्थ्यवर्धक होते हैं। साथ ही इसमें ऐड करेंगे आधा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर, क्योंकि हमने इसमें हरी मिर्च भी ऐड की है और इनमें अच्छा टेस्ट लाने के लिए मैं इसमें ऐड करी हूँ एक चम्मच आमचूर का पाउडर। तो इससे मेथी के पराठों में कड़वापन भी बिल्कुल नहीं लगता है और टेस्ट भी अच्छा आता है। अब मसालों को भी हमने एक मिनट के लिए अच्छे से पका लिया है, तो इससे मसाले पराठों में कच्चे नहीं लगते हैं, टेस्ट भी अच्छा आता है। तो चलिए अब हम ले लेते हैं मेथी। तो यहाँ पर मैंने 250 ग्राम मेथी को अच्छे से वॉश करके इस तरह से एकदम बारीक काट लिया है। मेथी को पहले अच्छे से धोएं और फिर ही उसे काटें। काटने के बाद मेथी को कभी ना धोएं। तो ये देखिए एकदम बारीक काट कर लिया है। आप चाहें तो इसे थोड़ा मोटा भी रख सकते हैं।
अब इस कटी हुई मेथी को हम कढ़ाई के अंदर ऐड कर लेते हैं और इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अब मेथी को भी हम एक दो मिनट के लिए पका लेते हैं तो इससे मेथी का टेस्ट बढ़ जाता है। जिस तरीके से हम मेथी के पराठे बना रहे हैं उस तरीके से बने पराठे काफ़ी ज़्यादा टेस्टी लगते हैं और टेस्टी होने के साथ साथ ये काफ़ी हेल्दी भी होते हैं। तो यदि बच्चे नहीं खाते हैं मेथी तो यदि आप इस तरह से पराठे बनाकर खिलाएंगे तो उन्हें बिल्कुल भी ये कड़वे नहीं लगेंगे। अब मेथी को भी हमने कुछ देर पका लिया है, ये थोड़ी श्रिंक हो गई है और अब इसमें डालने वाले हैं हम पानी। तो यहाँ पर इस बड़ी कटोरी को मापकर मैं ये डेढ़ कटोरी पानी इसके अंदर डाल रही हूँ, क्योंकि इसी कटोरी को मापकर मैं ले रही हूँ सूजी। तो यहाँ पर स्वाद के अनुसार नमक ऐड कर लेते हैं, इसे कर लेते हैं अच्छे से मिक्स। और जैसा कि मैंने बताया कटोरी को मापकर मैंने पानी लिया था, उसी कटोरी को मापकर मैं सूजी ले रही हूँ। तो इस कटोरी को मापकर मैं ये एक कटोरी लूँगी सूजी। तो बारीक वाली सूजी हम लेंगे। अब सूजी जैसे ही पानी के अंदर जाएगी ये सारे पानी को अब्सॉर्ब कर लेगी और काफ़ी अच्छे से फूल जाएगी। गैस का फ्लेम मैंने लो कर रखा है। यदि गेहूं के आटे से आप मेथी के पराठे बनाते हैं तो बस इसमें पानी नहीं ऐड करें, ये मसाला वगैरह तैयार कर लें और फिर गेहूं के आटे में इसे ठंडा करके ऐड कर लें और उसे गूंद लें। यहाँ पर हमने सूजी ऐड की है तो सूजी को अच्छे से फुलाना भी ज़रूरी है। तो हमने सूजी को अच्छे से मिक्स कर लिया है और अब इसे हम कवर करके रख देते हैं ताकि सूजी और भी अच्छे से फूलकर सॉफ्ट हो जाए। अब दो मिनट बाद हम चेक कर लेंगे तो देखिए सूजी काफ़ी अच्छे से फूल गई है और अभी सूजी काफ़ी गर्म भी है। तो गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसे ठंडा होने देंगे और जब तक ये ठंडी होगी तब तक ये और भी अच्छे से फूल कर सॉफ्ट हो जाएगी। इसे हमने एक प्लेट में निकाल लिया है और ये रूम टेम्परेचर पर आ गई है। तो अब इसमें डालेंगे खूब सारी बारीक कटी हुई धनिया पत्ती और इसे मिक्स करते हुए एक डो शेप में ले आएंगे। तो गेहूं के आटे को बहुत ज़्यादा गूंदना पड़ता है, लेकिन Sooji k parathe में ऐसा कोई झंझट नहीं है। बस अच्छे से सारी चीज़ों को मिक्स करके एक जगह इस तरह डो रूप में ले आएँ। तो अब इसे हम थोड़ी सी बड़ी लोई तोड़ेंगे क्योंकि पराठे बहुत ज़्यादा हम पतले भी नहीं बनाएंगे और बहुत ज़्यादा मोटे भी नहीं बनाने वाले हैं। तो ये मैंने लोई इस साइज की तोड़ ली है और इसे सूखे आटे से डस्ट करके बेल लेंगे। पराठों पर बहुत ज़्यादा कभी भी आटा ना लगाएं, कम से कम आटे का इस्तेमाल करें। तो इसे पराठे देखने और खाने में काफ़ी अच्छे लगते हैं। तो बस मैंने एक बारी इसके ऊपर आटा लगाया है और अब धीरे-धीरे करके हम इसे बेल लेंगे। अब आप देख सकते हैं कि जो पराठे की शेप है वो थोड़ी सी इक्वल नहीं है, तो इस तरह से आप जो सूजी है उसको सेट कर सकते हैं। कॉर्नर्स थोड़े फट जाते हैं, बाकी तो शेप आप पर डिपेंड करती है कि आप इसे कौन सा नक्शा देने वाले हैं। तो यदि कोई बात नहीं आपसे शेप ना बने गोल गोल, तो आप ये तरीका अपना सकते हैं कि इस तरह का एक ढक्कन लें और इसके जो कॉर्नर्स है वो काट दें। देखिए ये पराठे देखकर सब दंग हो जाएंगे कि भाई ऐसे गोल गोल पराठे कैसे इन्होंने बना लिए।
तो देखिए हमारा गोल गोल पराठा बनकर तैयार है और अब इसको हल्के गर्म तवे पर हम सेक लेंगे। पहले हम दोनों साइड से इसे बिना घी लगाकर सेकेंगे और पलटकर इस पर एक साइड अब थोड़ा सा घी लगा ही लेते हैं, क्योंकि घी के बिना तो पराठे अधूरे हैं। और आप चाहें तो बटर भी लगा सकते हैं, लेकिन बटर इस पर इस स्टेज पर ना लगाए, नहीं तो वो पूरा जल जाएगा। बटर का मज़ा तो पराठे सेकने के बाद ही आता है। अब दोबारा हम इसे पलट लेते हैं और एक बार फिर से इसे घी पिला ही देते हैं। तो इस तरह लो टू मीडियम फ्लेम रखते हुए पराठों को धीरे धीरे घी लगाते हुए सेकें तो पराठे देखने में भी काफ़ी अच्छे लगेंगे और खाने में तो पूछे ही मत, इनका कोई जवाब नहीं। तो ये देखिए हमारे बढ़िया बढ़िया मेथी के पराठे बनकर तैयार हैं। तो बस सारे पराठे इसी तरह से बनाते जाएं और सर्व करते जाएं, क्योंकि पराठे खाने का असली मज़ा तो एकदम गर्मा गर्म खाएं तभी है। मैं इन पराठों को सर्व कर रही हूँ दही और आम के अचार के साथ। तो आपको दही या अचार किसके साथ ये पराठे खाना ज़्यादा पसंद है, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। और ये देखिए मैंने दही के साथ भी इसे टेस्ट कर लिया है, दोनों के साथ ही ये काफ़ी टेस्टी लगते हैं। और मैं इसे आपको फोल्ड करके दिखाती हूँ कि कितने सॉफ्ट हैं और ये पराठे बिल्कुल भी हार्ड नहीं होते हैं। आप सफ़र पर भी ले जा रहे हैं तो इस तरीके से पराठे बना कर ले जाएं, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होंगे और ऐसे ही सॉफ्ट बने रहेंगे। तो दोस्तों आप भी जल्दी से ये पराठे बनाएँ और सर्दियों का मज़ा उठाएँ। कैसे बने आपके पराठे मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएँ। और यदि आज का ये वीडियो आया है आपको पसंद तो प्लीज़ लाइक का बटन ज़रूर दबाएं। अपना कीमती समय देने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ, तब तक हंसते रहिए, हंसाते रहिए।